हाई एवरिवन कैसे हो आप सभी लोग आयोग आप लोग अच्छे होंगे मैं हू राहुल जैस्वाल हैं स्वागत करता हूँ आप सभी के एक बर फीर हमारे यूटूब चैनल जे आर टुटोरियल्स में फ्रेंड्स आज अगेन आपके सामने इंग मोश्ट इंपॉर्टेंट का लेक्चर वीडियो का सीरीज लेकर आगया दोस्तों जिसमें हम आज पढ़ने वाले हैं हमारा जो टॉपिक है वो है दोस्तों हाउ टू सिंप्लिफाइद नंबर्स तो आज एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जैसे कि आपने इसके पहले बहुत सारे मैट्स में आपने क दिखते रहेंगे जिसमें बहुत सारे मल्टिपल माथेमेटिकल ओपरेशन्स आपको दिखते रहेंगे यानि कि प्लस माइनस डिवाइड मल्टिपलाए एक ही में अगर पूछ देगा और इतना लंबा-लंबा एक्वेशन्स देगा तो किस प्रकार आपको सॉल करना होता है यह आप हमेशाँ कंफ्यूज होते रहेंगे तो उसका एक में आठ शॉटकट ट्रिक बताने वाला हो और वो ट्रिक को एक नाम भी है वो ट्रिक को एक नाम से जानते हैं तो वो नाम भी बताऊंगा मैं लेकिन आपको उसके लिए करना पड़ेगा थोड़ा सा इंतजार बि डेफिनेटली जब भी आप फ्यूचर में कभी ऐसे ट्रिक्स जब यूज करना चाहोगे जब भी आप ऐसे मुकाम पर पहुचोगे कि आपको मैट्स जल से जल सॉल करना है कम टाइम में सॉल करना है चाहे वो गॉम्पिटिट्व एक्जाम सो बहुत सारे चीज़ों में वह तो कुछ एक्जामपल सबसे पहले लेते हैं जैसे कि अगर मैं प्राक्टिकली एक बात करूँ यहां पर एक एक्जामपल मैं ले रहा हूँ समझ लो 40 प्लस एक्जामपल में करा रहा हूँ यह नॉर्मल एक्जामपल है 40 प्लस 10-5 40 प्लस 10-5 multiply by 6 यह समझ लो क्या है एक एक तो वेस आपके दिमाप में भी दो ये दो मेथड आएंगे इसमें से कोई एक मेथड आ जाएगा तो मैं दोनों तरीका बताऊंगा जो आपके दिमाप में अभी चल रहा होगा अभी एक नॉर्मल स्टुडेंट के तौर पर एक नॉर्मल जैसे टीचर पढ़ा रहा है तो की बार समझ लो एक नॉर्मल स्टुडेंट के मन में क्या चल रहा है तो वो क्या करेगा सबसे पहले सबसे पहले क्या करेगा सबसे पहले वो करेगा 40 प्लस 10 तो 40 प्लस 10 कितना हो जाएगा 50 तो 40 और 10 को प्लस करके 50 आ गया इधर माइनस 5 है हां multiply by 6 है आगे लिख दिया 50 45 multiply by 6 हो जाएगा 45 multiply by 6 होता है 270 तो उसने answer निकाल दिया कि इस चीज को हमने simplify जो किया उसका answer कितना है 270 यह उसने निकाल लिया ठीक है बट मैं बोलूँगा इसको solve करने का एक और मैं थड़े क्या कर सकता हूँ मैं सबसे बहले क्या करता हूँ आपने पहले लिया 40 प्लस 10 लि होता है वो कितना होता है 5 होता है लिख दिया और multiply by 6 लिख दिया तो 40 प्लस 5 45 हो गया ठीक है यह आप कर सकते हो या फिर 5 multiply by 6 कितना हो गया 30 यानि कि 40 प्लस 5 6 जा 30 पहले आपने multiply कर दिया 40 प्लस 30 करोगे तो 270 आ रहे तो आप बोलोगे सौरी माफ किजीगा मुझे सिर्फ 70 तो आपका जो एंसर आ रहा है वो अलग अलग आ रहा है करेक्ट है बात सही है इसका मतलब एक चीज है कि अब तक जो हमने किया इसका कोई रूली नहीं है इसको solve करने का कोई रूली नहीं है आप कैसे भी कर सकते हो और अगर आपने कैसे भी किया तो आपका एंसर अलग आ सकता है हो सकता है आपने आपके आगे वाले जो student बैठा हुसको 270 आ रहा होगा कितना है पुछते ना हम लोग अभी कभी exam में बैठते हैं confirm करने के लिए पीछे वाले को पुछते है अरे इस question number 5 का answer कितना है वो बुलेगा मेरा 70 आया है अरे आपका तो 20 आरे यार उसका 70 राइट होगा मेरा 20 है तो आप क्या करते हो अपना answer को wrong कर देते हो और उसका answer जो रूल बना हुआ है तो वो रूल क्या है how to simplify any equations any complicated numbers by using a rule and वो रूल को बोलते हैं board mass rule ठीक है तो यह आपको बताऊंगा बहुत पहले शायब मैंने एक वीडियो बना है था जब हमारा एक चैनल हुआ करता सा चैनल था उसको तो हम आभी consider नहीं कर रहे है इसी चैनल पर आपको हमारा main channel यही रहेगा हमेशा main channel उसी पर हम contents आपको दे रहे है तो हो सकता है कुछ लोग बोलोगे कि सर आप दुबारा क्यों पढ़ा रहे है दुबारा नहीं है यह channel पर हमारा यह पहली बार ही है कोई बात नहीं ठीक है क्योंकि ज्यादा उस पर views गये नहीं थे और normally बहु बोड मास बोलते हैं और इसका फुल फॉर्म क्या होता है यह जान लो सबसे पहले देखो, B for bracket, B for bracket, ठीक है, bracket हो गया, O का मतलब होता है, off, तो इसको consider मत करो, bracket याद रखो, bracket off, D for division, ठीक है, उसके बाद M for multiplication, ठीक है, M for multiplication, उसके बाद A है, ठीक है, A है, तो A for क्या हो जाएगा, addition, ठीक है, and last but not the least, subtraction, ठीक है, क्या हो जाएगा, subtraction, यानि कि bracket off, division, multiplication, addition, subtraction, यानि divide करना, multiply करना, add करना, subtract करना, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि कोई भी जब equations आपको नजर आएगा, कोई भी equations जब आपको नजर आएगा, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, उस चीज़ को, यह हमारा formula जो है, board mass का, वो अपलाए करोगे, ठीक है, त उसके बाद जाएंगे divide करने, उसके बाद जाएंगे multiply करने, उसके बाद जाएंगे addition करने, उसके बाद जाएंगे subtraction करने, इसके पहले example बजाता है, उसमें हम कुछ भी कर रहे थे, हमारी मर्जी पहले plus कर लिया, पहले minus कर लिया, पहले multiply कर लिया, पहले divide कर दिया, लेकिन शोटा सा एक्जामपल ही जिससे आपको एक आजद हो जाएगी उसके फोड़ा जो बड़ा एक्जामपल ही पूछेगा यह चोटा आपको बस प्रैक्टिस के लिए करा रहा हूँ 30 प्लस 6 30 प्लस 6 माइनस 4 इस प्लस 6 division, division है क्या इसमें, नहीं है, भोल जब division को भी, उसके बाद क्या करना है, multiplication, multiplication है, yes है, तो multiplication किसका है, यह दोनों के बीच में, यानि कि सबसे पहले हम लोग इसको solve करेंगे, यानि कि जो बाकी के चीज़ है, वो ऐसे के वैसे ही रहेंगे, 30 plus 6 minus, यह वैसे का वैसे ही रहेगा, 4 multiply बे 4 हो जाएगा, 16, multiply कर लिया, अब multiplication का काम खतम, फिर जाना है addition के पास, तो addition कहा है, यानि यह दोनों को addition करूँगा, 30 plus 6 is 36, फिर यह minus 16, अब यह तो अकेले ही बजगे, वह आपसे last minute subtraction ही जाना है, और यह subtraction ही है, क्योंकि यही बजगे अकेला, तो यही कर सकते है, 36 minus 16 is 20, आपका answer आगया 20, एकी नहीं shortcut trick, shortcut बोले तो, है तो यह normal तरीका, लेकिन आप अगर दुसरे method से solve करते हैं, तो हो सकता है, पहले आप plus करते हैं, बाद में minus करते हैं, बाद में multiply करते हैं, तो answer आपका गलत आता, तो यह तरीके से आपका answer है, वह 100% सही आएगा, ठीक है, अ आप चलता हूं, जो आज के लिए सबसे main example, जो में लाने वाला था, ठीक है, जो सबसे main example है, उसको हम लग solve करेंगे यहाँ पे, तो ध्यान से देखना, सबसे main example हमारे लिए आज का, और थोड़ा बड़ा example लाया हूं, क्योंकि अगर आपने यह समझ लिया, और यह सीख लि ध्यान से देखना question को, 12-4 multiply by 5, plus 36 divided by 9, 36 divided by 9 plus 8, यह हमारा question है, इसको हम लोग solve करेंगे, तो according to the board math, सबसे पहले हम लोग bracket open करेंगे, again bracket यहाँ पे नहीं है, कोई बात नहीं, हम next lecture जब लेक्चर जब लेक्चर जो आएगा, उसमें brackets वाला V board math जो होता है, वो आपको सिखा और सोड़ा सा complicated है वो, लेकिन आज खाली इतने कराऊंगा, don't worry, सबसे पहले क्या करना है, अपनी मर्जी होती तो मैं क्या करता, सबसे पहले minus कर देता, बात में उसको multiply कर देता, कुछ भी कर देता, लेकिन हम लोग को rule के इसाब से जाना है, तो rule हमारा क्या बोलता है, bracket करे देखो इसमें, है क्या division, yes, बिल्कुल है, 36 और 9 के बीच में division हो रहा है, तो बाकी जो चीज़े उसको same to same रख दो, 12 minus 4 multiply by 5, same to same, plus, यह 36 divide by 9, तो 36 को 9 से divide कर देंगे, तो 9, 4 जो 36 होता, यानि answer कितना आ गया 4, यानि कि इसको divide करके answer कितना आ गया 4, लिग दिया उसके जगा जो कि आपको नजर आ रहा है सामने, बाकी चीज़ same to same, 12 minus, 4 multiply by 5 कितना हो जाएगा, multiplication में 20 हो जाएगा, तो लिग दिया, 4, 5 दा 20, बाकी चीज़ same to same, multiplication के बाद क्या आता है, addition, मतलब आपको addition करना, तो इसमें addition है कौन-कौन से, addition कौन-कौन से, देखो, यह plus 4 हो रहा है, plus 8 और यह 12 है, तो 12 plus 4 plus 8 यह 3 addition मैं और यह अकेला minus में, तो plus वाले को साथ में ले लो, पहले, कैसे ले लेंगे дेखो, यह 12 plus 4 plus 8, यह 3 तो plus वाले है ना, और यह अकेला minus 20 जो है, last में है, तो सबसे बेले हम लोग प्लस वाले को प्लस कर देंगे, तो 12 प्लस 4, 16 प्लस 8 हो गया है, 24, यानि कि 24 हो गया, और last में है minus 20, और last में हमें क्या करना होता, subtraction और आपका subtraction ही आ रहा है, 24 minus 20 is nothing but 4, तो आपका answer कितना आ गया है, दोस्तो, last में 4 आ गया, यानि कि आपने जो ये पूरा method से solve किया, दिख ही method है हमारा, और इसी method से हम क्या करते हैं दोस्तो, इस चीज को solve करते हैं, ठीक है, नजर आ रहा होगा आपको, कोई भी परिशानी इसमें नहीं हुई, हम लोग ने क्या किया, simply, just हमारा जो normal step था, उसी को follow किया, nothing else, हमने बस आपके दिमाग में यही डाल दिया है, कि आपक board mask rule भी आपके दिमाग में छब गया होगा, और अगर कोई आपको ऐसे सवाल कोई पूछ देता है, या फिर कोई आपने Olympiad वगरे में ऐसे scholarship के exam में, या फिर future में कभी आप competitive exams जब लिखोगे, होगे ना, आप बड़े होगे दिरे-दिरे, तो competition exam बहुत सारे आएंगे, जैस हमें यही बताना था, board mask कैसे करते हैं, और इसके आगे का जो lecture लेक्चर लेकर आऊँगा, वो भी एक board mask का concept है, लेकिन उसमें brackets वाले आएंगे, यानि कि बड़े-बड़े brackets, छोड़े-छोडे brackets, mixture of brackets, और उसको solve करने का technique काफी अलग होने वाला है, मतलब सेम ऐसी ही रहेग आप लोग को इस topic के उपर एक homework देना चाहता हूं, तो homework इस प्रकार है, same, ऐसे ही question में आपको देना चाहता हूं, जो कि बहुत interesting और मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप लोग इसको solve जरूर से करें, तो question इस प्रकार है, 20 minus 6 multiply by 5, 20 minus 6 multiply by 5, plus 4, divide by 2, plus 1, यह हमारा आपके लिए question ह इसका solve करने के बाद, जो आप board mass rule से इसको solve करोगे, solve करने के बाद, जो भी answer आता है दोस्तों, please हमारे comment box में आप comment करके बताना, ताकि हम लोग भी पता चले कि कितने बच्चे ऐसे हैं, जिनको यह rule समझ में आ गया है, और definitely मैं छाती ठोके बोल सकूँगा, कि बच्चा जो के साथ आज का lecture वीडियो होता है, समात, ऐसा ही और वीडियो हमारे आते रहेंगे, syllabus के वीडियो हमने अल्री complete कर दी है, playlist में जाईए, आप देखिये, जो भी आपको चाहिए, आपको मिलते रहेंगे, कोई भी tension लेने की जरूत नहीं है, ठीक है, तो इतना ही था हमारा आज का session, उमीद करता हूँ, आपको हर एक चीज़ पसंद आ गया होगा, दोस्तो, लिटरली अगर अच्छा लगा है, दोस्तो, useful लगा है थोड़ा भी, तो ये प्लीज वीडियो को like कर देना, दोस्तो, and share कर देना, ज्यादा से शेयर करो, मैं चाहता हूँ, काफी लोगों को प कर देना, झाले अच्छा लगा है